Hello my dear students, कैसे हैं आप लोग? This is engineer Farman Malik, your mathematics mentor. और आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं class12 मैथमेटिक्स का बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत बेसिक टॉपिक Matrices, जिसका काफ़ी हेल्दी वेटेज रहता है सीबीएसई बोर्ड में भी और JEE मेंस में भी। जैसा कि मैंने यहाँ पर लिख रखा है weightage of matrices and determinants. Determinants एक और चैप्टर है जो Matrices से ही रिलेटेड है। जब तक Matrices नहीं पढ़ेंगे डिटर्मिनेंट समझ में नहीं आएगा। तो Matrices और डिटर्मिनेंट्स का जो मिला के वेटेज है सीबीएसई में वो 13 टू 15 मार्क्स रहता है, यानी कि मैट्रिस बहुत इंपॉर्टेंट हो गया आपके लिए। और JEE मेंस में 8 मार्क्स का आता है ये टॉपिक, यानी कि 4 मार्क्स के 2 क्वेश्चन आते हैं। तो कंपटीशन में भी बच्चों ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक हो गया है। तो आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं Matrices. अब यहां पर आप दो नाम लिखे हुए देख सकते हैं, Matrices एंड मैट्रिक्स। तो सबसे पहला कंफ्यूजन तो यही हो जाएगा, बहुत सारे बच्चे समझते हैं कि ये दोनों एक ही मतलब है, चाहे मैट्रिक्स लिख लो या Matrices लिख लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट मैं आपको यहां पर बता दूं कि मैट्रिक्स जो है वो एक सिंगुलर वर्ड है, यानी कि जब हम एक मैट्रिक्स की बात करेंगे तब मैट्रिक्स वर्ड का यूज करेंगे। जब एक से ज्यादा मैट्रिक्स हो जाएंगी तो वो बन जाएगा प्लूरल, और एक से ज्यादा मैट्रिक्स हो जाएंगी यानी कि जब प्लूरल हो जाएगा तब हम लोग उसको बोलते हैं Matrices. तो ये कंफ्यूजन तो यहीं से आप लोग क्लियर कर लीजिए। अब मैं आपको समझा देता हूं कि Matrices का एक्चुअल में मतलब क्या है, है क्या चीज Matrices. तो डेफिनेशन बच्चों मैंने जैसा कि लिख रखी है, अरेंजमेंट ऑफ नंबर्स और functions in a rectangular array. ये अरेंजमेंट है नंबर्स का या फंक्शंस का किसी रेक्टेंगुलर अरे में। अब थ्योरी पढ़ने से अगर किसी को समझ में आ जाता तो टीचर्स क्यों होते, किताबों से ही बच्चे क्या करते, बुक्स लेके आते, घर पे पढ़ लेते, बात खत्म हो जाती। तो यहां पे मैंने एक वर्ड अंडरलाइन किया हुआ है। सबसे पहले ये समझ लेते हैं रेक्टेंगुलर अरे का क्या मतलब है, फिर नंबर्स, कौन से नंबर्स की बात हो रही है, किन फंक्शंस की बात हो रही है, कैसे उनका अरेंजमेंट होगा, इस सबको मैं डिटेल में समझाऊंगा एग्जांपल लेके। तो रेक्टेंगुलर का मतलब हो गया रेक्टेंगल फॉर्म में होगा, यानी कि लेंथ और ब्रेथ, इस टाइप के रेक्टेंगल्स बनेंगे, ठीक है। रेक्टेंगुलर में यानी कि रेक्टेंगल फॉर्म में नंबर अरेंज किए जाएंगे। अब ये एरे क्या है, तो बच्चों एरे का मतलब मैं आपको बता दूं, एरे का मतलब ही है arrangement of numbers in rows and columns, यानी कि जो नंबर हैं उनको रोज और कॉलम में अरेंज किया जाएगा और एक रेक्टेंगल बनाया जाएगा, तो जो फॉर्म बनेगी उसी को हम बोलेंगे मैट्रिक्स। तो matrix is nothing, it just arrangement of numbers और functions in a rectangular array. तो पहले मैं नंबर समझा देता हूं। ये जो नंबर आएंगे ये नंबर रियल भी हो सकते हैं और इमेजिनरी भी हो सकते हैं।
यानी कि आपने क्लास इलेवन में पढ़े हैं बड़े अच्छे से, जो आपने टॉपिक पढ़ा था कॉम्प्लेक्स नंबर, यानी कि आयोटा की फॉर्म में जितने भी नंबर हैं वो इमेजिनरी नंबर हैं। तो इमेजिनरी भी नंबर हो सकते हैं और रियल नंबर भी हो सकते हैं। बात रही फंक्शंस की, तो फंक्शन आप जानते ही होंगे, कोई पॉलिनोमियल फंक्शन हो सकता है, लाइक टू एक्स हो जाए, थ्री एक्स हो जाए, एक्स स्क्वायर हो जाए। ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन हो सकता है कोई sine x, cos x. Logarithmic function हो सकता है लॉग की फॉर्म में, कोई एक्सपोनेंशियल फंक्शन हो सकता है ई की पावर एक्स, ए की पावर एक्स एसेट्रा। इस टाइप के कोई भी फंक्शंस हो सकते हैं, उनको हम रोज और कॉलम में अरेंज करेंगे, एक रेक्टेंगल बनाएंगे। अब अभी भी बात 80% क्लियर हो रही है कि रेक्टेंगल बनाएंगे, नंबर्स को रोज में और कॉलम में अरेंज करेंगे। तो क्यों ना मैं आपको एक एग्जांपल बना के दिखाई देता हूं मैट्रिक्स का। देखिए one two three four five six, ये मैंने छह रियल नंबर लिए हैं। अब आप इसकी फॉर्म देखिए, एक रेक्टेंगल बन रहा है। अगर हम रेक्टेंगल बनाएं तो हम ये कह सकते हैं कि इसमें दो लाइनें हैं यानी कि लंबाई में, और तीन कॉलम है यानी कि ऊंचाई में। तो इस तरीके से एक रेक्टेंगल बन जाएगा या नहीं बन जाएगा? हो रही है बात क्लियर? अब मैंने इन नंबर्स को क्या किया, एक रेक्टेंगुलर अरे की फॉर्म में अरेंज कर दिया। अब इसमें रोज कौन सी हैं और कॉलम कौन से हैं? तो बच्चों जो हॉरिजॉन्टल होगा, हॉरिजॉन्टल, अब एक बड़ी मस्त ट्रिक बताने वाला हूं मैं यहां पर। हॉरिजॉन्टल होगा उसे क्या बोलेंगे? रोज। और जो वर्टिकल होगा उसे क्या बोलेंगे? कॉलम। अब बात अभी भी समझ में नहीं आ रही है कि बहुत सारे बच्चे क्या होता है इसी में कंफ्यूज हो जाते हैं। अब मैं इसमें पूछूं, ये जो अगर ये कोई मैट्रिक्स है तो इसमें कितनी रोज हैं और कितने कॉलम हैं? अगर ये कोई मैट्रिक्स है तो इसमें कितनी रोज हैं, कितने कॉलम हैं। अब हॉरिजॉन्टल, चलिए कभी तो समझ आ जाता है, कभी बच्चे गलती कर देते हैं। तो एक बड़ी अच्छी सी ट्रिक है, देखिए ये जो आर आ रहा है रोज का, इसको आगे इस तरीके से बढ़ा दीजिए, यानी कि इस टाइप से जो लेटा हुआ होगा या जो इस तरीके से जाएगा वो क्या होंगी, वो होंगी रोज। अब कॉलम का भी एक बहुत अच्छा तरीका बता रहा हूं। कॉलम क्या है, सी से स्टार्ट होता है, तो सी को इस तरीके से बना सकते हैं, देख लीजिए क्या बढ़िया तरीका है। तो सी को कैसे जा रहा है, ऐसे जा रहा है लंबा, ये लंबी सी लाइन आ रही है। तो ये जो है ये वाले, ये इस तरीके से, ये है कॉलम, और ये वाली जो है ये हॉरिजॉन्टल, ये है रोज। तो अगर ये कोई मैट्रिक्स है तो ये आर वन हो गई यानी कि पहली रो, ये are to हो गई यानी कि दूसरी रो, ये पहला कॉलम हो गया सी वन, ये दूसरा कॉलम हो गया सी टू, ये तीसरा कॉलम हो गया सी थ्री। तो अब अच्छे से आपको बात समझ में आ गई होगी। या फिर मैं फंक्शन भी ले सकता था, फंक्शन के लिए समझा देता हूं। सपोज कर लीजिए एक ऐसे ले लिया साइन एक्स, एक एक्स ले लिया, एक टू एक्स ले लिया, एक थ्री एक्स ले लिया, और इसको अरेंज कर दिया रेक्टेंगुलर फॉर्म में। तो इसका सिंबल जान लेते हैं पहले कि मैट्रिक्स का सिंबल क्या है।
तो सिंबल आप लोग नोट कर लेंगे यहाँ पर। एक रेक्टेंगुलर अरे में नंबर अरेंज करिए आप, और इस तरीके से आप इनको क्या बोलते हैं, स्क्वायर ब्रैकेट, स्क्वायर ब्रैकेट लगा दीजिए दोनों साइड, या फिर ये ब्रैकेट का भी हम यूज कर सकते हैं। देखिए ये एक स्क्वायर ब्रैकेट लगे हुए हैं दो। अब मैं ये वाला ब्रैकेट का भी यूज कर सकता हूँ, वन टू थ्री फोर। तो ये एक रेक्टेंगल हो गया, रेक्टेंगल फॉर्म में नंबर हो गए, और इस तरीके से मैंने उसको ब्रैकेट के अंदर क्लोज कर दिया। इसीलिए डेफिनेशन थी अरेंजमेंट ऑफ नंबर्स और functions in a rectangular array. Array means arrangement in rows and column. अब रोज और कॉलम में कभी कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। ये आर को ऐसा करके बढ़ा दीजिए, हॉरिजॉन्टल ये हो गया, ये रोज हो गई, और सी को इस तरीके से लिख लीजिए, तो ये आपका हो गया कॉलम। एक अच्छा तरीका हो गया इसको याद रखने का। अब बच्चों जो है कि किसी मैट्रिक्स में, अब इसमें मैं बात करूं तो दो रोज है और दो कॉलम है, तो कोई ऐसा जरूरी थोड़ी ना है कि हर मैट्रिक्स में दो रोज हो दो कॉलम हो। इसके रोज और कॉलम डिफाइंड थोड़ी ना है, कितनी भी रोज हो सकती है और कितने भी कॉलम हो सकते हैं। तो उस चीज को कैसे डिनोट किया जाएगा? सपोज कर लीजिए मैं एक मैट्रिक्स ऐसे भी बना सकता हूं, वन टू थ्री, इसमें तीन कॉलम हो गए, C one C two C three, और एक रो हो गई। समझ पा रहे बात को? मैं ऐसे भी बना सकता हूं matrix one two three one two three zero one five six seven nine. अब इसमें one two three R one R two R three, तीन रोज हो गई, C one C two C three C four, चार कॉलम हो गए। तो ये मैट्रिक्स को आप देख रहे हैं हम चेंज कर सकते हैं, नंबर ऑफ कॉलम चेंज कर दिए, नंबर ऑफ रोज, तो कितनी टाइप की मैट्रिक्स बन सकती हैं। तो इस चीज को डिनोट करने के लिए कोई प्रॉपर साइन या कोई प्रॉपर फार्मूला बनाया गया है या नहीं बनाया गया है? बिल्कुल बनाया गया है। किसी मैट्रिक्स का कॉन्फ़िगरेशन किस तरीके से डिसाइड होगा, कॉन्फ़िगरेशन से मेरा मतलब है उसका साइज, उसमें कितने एलिमेंट्स हैं, तो उसको हम बोलते हैं ऑर्डर ऑफ Matrices. तो अब आइए मैं आपको समझा देता हूं ऑर्डर ऑफ Matrices का क्या मतलब होता है कि किसी मैट्रिक्स का ऑर्डर कितना है। इससे आपको उसमें नंबर ऑफ एलिमेंट्स भी समझ में आ जाएंगे कि उस मैट्रिक्स में कितने एलिमेंट हैं और उसमें कितनी रोज हैं, कितने कॉलम हैं। तो चलिए देखते हैं ऑर्डर ऑफ मैट्रिक्स का क्या मतलब है। ऑर्डर ऑफ मैट्रिक्स, तो इसका भी मैं आपको फॉर्मूला बता दे रहा हूं। ऑर्डर ऑफ मैट्रिक्स का मतलब होता है बच्चों रोज क्रॉस कॉलम या रोज इनटू कॉलम। किसी मैट्रिक्स में जितनी रोज होंगी फिर क्रॉस का साइन लगाएंगे, फिर उसमें जितने कॉलम होंगे वो लिख देंगे। तो ये रोज और कॉलम, रोज इनटू कॉलम, इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, ऑर्डर ऑफ Matrices. इसको आप लोग नोट करके रखिएगा। अब बच्चों रोज को जनरली, रोज को डिनोट करते हैं एम से और कॉलम को डिनोट करते हैं एन से। अब एक मैट्रिक्स बनाते हैं one two three four five six seven eight. अब आपसे पूछा जाए कि इस मैट्रिक्स का ऑर्डर बताइए, तो चलिए बताइए ऑर्डर कितना है। Okay, R one R two, there are two rows, C one C two C three C four and there are four columns. तो rows into column, two rows and four columns. जो लास्ट वाला एलिमेंट होगा उसके बाहर सब स्क्रिप्ट में हम लोग क्या करेंगे, रोज इनटू कॉलम की फॉर्म में लिख देंगे, जो भी वैल्यू होगी रोज और कॉलम की। इसी तरीके से हम डिनोट करते हैं ऑर्डर। तो इसको क्या बोलेंगे, ऑर्डर ऑफ मैट्रिक्स। दो रोज हैं, ये ऑर्डर इसमें हमें क्या दिखा रहा है, दो रोज हैं और चार कॉलम है। अब अगर आप रोज और कॉलम की मल्टीप्लाई करा दें, यानी कि m इंटू एन की मल्टीप्लाई करा दें, तो इक्वल में एक चीज और नोट करके रखिए, यहां से हमारे निकल आएंगे total number of elements in that matrix. उस मैट्रिक्स में जितने भी एलिमेंट होंगे, अभी एलिमेंट क्या है, ये जो मैट्रिक्स के अंदर आप जो नंबर भर रहे हैं या कोई जो फंक्शन भर रहे हैं, इन्हीं नंबर्स को हम बोलते हैं एलिमेंट ऑफ मैट्रिक्स या फिर एंट्रीज ऑफ मैट्रिक्स। एलिमेंट या फिर एंट्रीज। तो ये इस मैट्रिक्स की एंट्रीज हैं। अब अगर हम रोज और कॉलम की मल्टीप्लाई करा दें, टू फोर ज़ा एट, तो आप इसमें देख सकते हैं कि एट ही नंबर्स हैं आपके। तो ऑर्डर से आपकी मैट्रिक्स बहुत अच्छे से डिफाइन हो जाती है कि उसमें कितने रोज हैं, कितने कॉलम हैं और कितने नंबर ऑफ एलिमेंट्स हैं। अब यहां पे एक चीज और रह जाती है, इसमें जितने भी एलिमेंट हैं इन सब का भी अलग यूनिक एक ऑर्डर है। यानी कि एक तो मैट्रिक्स का ऑर्डर होगा, एक एलिमेंट का भी ऑर्डर होता है। तो वो एलिमेंट का ऑर्डर क्या है वो मैं आपको समझाता हूं। देखिए क्या पढ़ रहे हैं हम लोग, ऑर्डर ऑफ एलिमेंट्स। ये कैसे निकलेगा, कोई भी एक मैट्रिक्स बना लेते हैं, three four five six one minus seven zero minus one. ये आर वन हो गई, ये are to हो गई, ये सी वन हो गया, ये सी टू हो गया, ये सी थ्री हो गया और ये सी फोर हो गया, करेक्ट है। अब अगर मैं आपसे पूछूं ये एलिमेंट कौन सी रो में लाई कर रहा है, पहली रो में मैं वन लिख दे रहा हूं। कॉलम कौन सा है, पहला, पहला कॉलम। एक्चुअली मैथमेटिक्स में स्टैंडर्ड है कि हम पहले रो को बोलते हैं, दोबारा फिर अगेन कॉलम को बोलते हैं। जैसे कि मैंने ऑर्डर में भी सिखाया था आपको, पहले रो आएगा बाद में कॉलम आएगा। तो इसका ऑर्डर कितना दिख रहा है आपको, दो रोज हैं, चार कॉलम है, टू इंटू फोर, ठीक है। तो ये पहली रो और पहले कॉलम का एलिमेंट हो गया। ये बच्चों पहली रो दूसरे कॉलम का एलिमेंट हो गया, ये पहली रो तीसरे कॉलम का एलिमेंट हो गया, पहली row fourth column, second row first column, second row second column, second row third column, second row fourth column. तो ये जो मैंने सब स्क्रिप्ट में ये जो नंबर लिखे हैं हर एलिमेंट के आगे, यही कहलाता है ऑर्डर ऑफ एलिमेंट। यानी कि अगर मैं आपसे इसमें पूछने लगूं कि ए टू थ्री की वैल्यू क्या है, एक उसका साइन हो गया कोई जनरल एलिमेंट का, और टू थ्री, तो ए टू थ्री ये रहा जीरो। इसी तरीके से आपको ये नॉलेज होनी चाहिए कि कौन से एलिमेंट की बात की जा रही है। एक मजे की बात और है, लास्ट रो और लास्ट कॉलम का जो एलिमेंट होगा वो उस मैट्रिक्स का ऑर्डर बताएगा। देखिए इस लास्ट एलिमेंट का क्या ऑर्डर आया, टू इंटू फोर, और हमारी मैट्रिक्स का भी क्या ऑर्डर है, टू इंटू फोर। तो ये छोटे छोटे लॉजिक आप लोग इस पर ध्यान दीजिए, ये सारा काम ऑब्जर्वेशन का है। अब आप देखते जाएंगे ध्यान से तो सारी बातें समझ में आती जाएंगी मैट्रिक्स के बारे में, ठीक है। अब जनरल तरीका क्या है, जैसे रोज और कॉलम को डिनोट करने का जनरल तरीका क्या था, एम इंटू एन। इसी तरीके से किसी एलिमेंट को डिनोट करने का जनरल तरीका है ए आई जे। ए उसकी वैल्यू हो जाएगी और आई जे उसका ऑर्डर हो जाएगा। अब आई का क्या मतलब है बच्चों, यहां पर आई का मतलब है आईथ रो और जे का मतलब है जेथ कॉलम। किस रो में है वो और किस कॉलम में है। तो यहां पे देखिए थ्री के लिए क्या है, वन वन, तो आई की वैल्यू हो गई वन और जे की वैल्यू हो गई वन। आई की वैल्यू हो गई वन, जे की वैल्यू हो गई टू, आई की वैल्यू हो गई वन, जे की वैल्यू हो गई थ्री। तो ये है जनरल एलिमेंट का प्रेजेंटेशन। किसी भी एलिमेंट का भी ऑर्डर होता है और उस मैट्रिक्स का भी ऑर्डर होता है। I hope आपको ये बात अच्छे से समझ में आ गई होगी। अब मैं आपको बताने जा रहा हूं कि किसी भी मैट्रिक्स का प्रेजेंटेशन कैसे करते हैं, किसी भी मैट्रिक्स का नोटेशन या उसका रिप्रेजेंटेशन किस तरीके से हम लोग करते हैं। देखिए कोई भी मैट्रिक्स हो गई, उसको हम बच्चों प्रेजेंट करेंगे किसी भी कैपिटल लेटर से, कैपिटल ए कैपिटल बी कुछ भी हो सकता है। उसका जनरल एलिमेंट हो गया ए आई जे। क्या तरीका था, ब्रैकेट के अंदर क्लोज कर देंगे और बाहर उसका ऑर्डर लिख देंगे एम इंटू एन। ये नोटेशन है किसका, मैट्रिक्स का। इसको आप नोट कर सकते हैं। अब इसका मतलब क्या हुआ, ये क्या दिखा रहा है, ए आई जे कोई जनरल एलिमेंट है और एम इंटू एन उसका ऑर्डर है। फॉर एग्जाम्पल, अभी बड़े आसानी से आपको समझ में आ जाएगा। एक क्वेश्चन लिखते हैं मैं यहां पर, इस तरीके के क्वेश्चन इस पे बनेंगे। Construct a matrix of order three into three whose general element A I J is given by, इस तरीके से लिखते हैं, A I J equal to I plus J upon two. देखिए जब भी किसी मैट्रिक्स का कंस्ट्रक्शन आपसे करवाया जाएगा तो क्या होगा, उसमें आपको ऑर्डर भी गिवन होगा और जनरल एलिमेंट का फॉर्मूला भी गिवन होगा कि जनरल एलिमेंट आपको किस तरीके से फॉर्म करना है। मुश्किल मुश्किल क्वेश्चन इस पे बनते हैं। एग्जाम्पल के लिए मैं आपको ये समझा रहा हूं और आगे हम लोग एक्सरसाइज करने वाले हैं।
तो अब आपको पता चल गया कि सर जो मैट्रिक्स है वो थ्री बाई थ्री का है, उस मैट्रिक्स को कैपिटल ए से डिनोट कर ले रहे हैं। अब थ्री बाई थ्री का मतलब क्या हुआ, जनरल एलिमेंट है, मान ले रहे हैं ये वाला ऑर्डर क्या होगा, one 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 two one three, correct है। पहली रो पहला एलिमेंट, पहली रो दूसरा, पहली रो तीसरा एलिमेंट। तीन बाई तीन का बनाना है तो तीन रो बनाएंगे और तीन कॉलम बनाएंगे। A two one, A two two, A two three, A three one, A three two, A three three. तो ये मैट्रिक्स के मैंने जनरल ऑर्डर भी लिख दिया और अभी इसकी वैल्यू हमारे पास है नहीं तो मैंने एक ही फॉर्म में लिख दिया, इन्होंने भी देखिए ए से डिनोट किया हुआ है। अब इसकी वैल्यू कैसे आएंगी, देखो ए वन वन की वैल्यू कैसे आएगी, कह रहे हैं ए आई जे की वैल्यू जो है वो I plus J by two है। तो आई होती है रो, जे होता है कॉलम, अभी जैसा कि मैंने बताया था। तो इसके लिए आई की वैल्यू बच्चों क्या है वन और जे की वैल्यू क्या है वन, तो one plus one divided by two answer हो जाएगा वन। इस तरीके से हम सारी वैल्यूज लिख लेंगे। तो यहां पर हम वैल्यूज तो निकाल ही लेंगे, मैं डायरेक्ट आंसर लिख दे रहा हूँ। One plus one two, two को टू से डिवाइड किया आंसर आ गया वन, टू और वन प्लस थ्री आंसर हो गया थ्री बाई टू, थ्री और फोर, फोर को टू से डिवाइड करोगे टू, टू और one three, three by two, two two four, two हो जाएगा, two three five, five by two हो जाएगा, थ्री वन फोर, टू हो जाएगा, three two five, five by two हो जाएगा, थ्री थ्री सिक्स, सिक्स को टू से डिवाइड करेंगे थ्री आ जाएगा। तो बन गई ना मैट्रिक्स। इसका ऑर्डर कितना हो गया थ्री इंटू थ्री। तो इस नोटेशन का ये यूज है और ये इंपॉर्टेंस है, इसलिए इसको समझना बहुत जरूरी है कि किसी भी मैट्रिक्स को हम इस तरीके से दिखा सकते हैं। ये पूरी मैट्रिक्स बन गई ना, ए आई जे से पूरी मैट्रिक्स बन गई और बाहर उसका ऑर्डर है। बात आ गई समझ में? तो इसको समझने के लिए और अच्छे से कुछ हम लोग क्या करते हैं, एग्जाम्पल्स करते हैं। तो चलिए देखते हैं। अब जैसा कि मैंने एक क्वेश्चन लिखा हुआ है बच्चों आपके सामने, construct a matrix of order two into two for which A I J यानी कि general element I plus J का whole square divided by two. तो आप एक जनरल मैट्रिक्स क्रिएट करेंगे ए इक्वल टू, जिसका ऑर्डर टू बाई टू होगा, यानी कि दो रो दो कॉलम, तो चार एलिमेंट होंगे A one one, A one two, A two one, A two two. कितना ऑर्डर हो गया टू इंटू टू। अब वैल्यू कैसे आएंगी, I plus J, I रो होती है, जेथ कॉलम होता है, तो आई प्लस जे का होल स्क्वायर करेंगे और टू से डिवाइड करेंगे। वन और वन टू, टू का स्क्वायर फोर, फोर को टू से डिवाइड करेंगे, आंसर आ गया टू। अगर आपको इसमें प्रॉब्लम होती है तो आप लोग क्या कर सकते हैं, अलग अलग वैल्यू निकाल सकते हैं। A one one equal to one plus one का whole square divided by two, two, two का square four, four by two, answer is two. इस तरीके से आप हर एलिमेंट का कैलकुलेशन अलग कर सकते हैं। अगर आपके कैलकुलेशन स्किल अच्छे हैं तो डायरेक्टली लिख दीजिए। टू और वन थ्री, थ्री का स्क्वायर नाइन, तो ये नाइन बाई टू हो जाएगा। टू और वन थ्री, थ्री का square nine, nine by two हो जाएगा। टू टू फोर, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, सिक्सटीन को टू से डिवाइड करेंगे एट। That's all. तो ये किसी भी मैट्रिक्स का कंस्ट्रक्शन जब आप करेंगे तो वहां पे ऑर्डर गिवन होगा और उसका जनरल एलिमेंट की वैल्यू गिवन होगी, तो बहुत आसानी से आप इसका आंसर निकाल सकते हैं, जैसा कि आपने इसमें देख ही लिया होगा। अब कुछ इस पे अच्छे क्वेश्चंस भी बनते हैं जो आपको कंफ्यूज कर सकते हैं, तो एक दो अच्छे क्वेश्चन और देखते हैं इस पे। नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों ये रहा, मैंने बोर्ड पे लिख दिया है, construct a matrix of order three into three for which A I J equal to half एंड मॉड्यूलस है minus three I plus J का। मॉड्यूलस के बारे में आई होप आप जानते होंगे कि कोई भी नेगेटिव नंबर जो होता है वो इसमें पॉजिटिव हो जाता है, पॉजिटिव तो पॉजिटिव रहता ही है, ठीक है। तो थ्री बाई थ्री का मैट्रिक्स बनवाए, एक जनरल मैट्रिक्स क्रिएट कर लीजिए, A one one, A one two, A one three, A two one, A two two, A two three, A three one, A three two, A three three. That's all. बड़ा आसान था, मज़ा भी आता है इसे करने में, बड़े आसान से क्वेश्चन है ये। अब इनकी वैल्यूज निकालते जानी है। पहली रो में आई की वैल्यू वन रहेगी, थोड़ा सा अगर ऑब्जर्वेशन देखें, दूसरी रो में आई की वैल्यू टू रहेगी, तीसरी रो में आई की वैल्यू थ्री रहेगी, कॉलम की वैल्यू चेंज होती जाएगी। तो क्या वैल्यूज आएंगी, वन और वन, थ्री वन ज़ा माइनस थ्री, माइनस थ्री प्लस वन बचेगा माइनस टू, मॉड से हो जाएगा वो प्लस टू, प्लस टू से डिवाइड बाई टू, आंसर आ गया वन, करेक्ट है। आई की वैल्यू फिर वन, जब आई की वैल्यू वन रहेगी तो यहाँ पे यानी कि पूरी रो के लिए ये माइनस थ्री आता रहेगा, minus three into one, minus three into one, minus three into one, minus three into one. थोड़ा सा दिमाग लगाओ ना यार, ये सब छोटे छोटे ऑब्जर्वेशन है। क्वेश्चन तो सारे बच्चे ही कर लेते हैं, लेकिन समझ के करना, देख के करना कि हमें उससे क्या समझ में आ रहा है, ये बहुत कम बच्चे ही कर पाते हैं। तो बात समझ में आ गई कि हर रो के लिए मैं ये थ्री की माइनस थ्री आई की वैल्यू फिक्स हो जाएगी, करेक्ट है। अब यहाँ पे वन, सब में वन वन है आई, तो ये माइनस थ्री हो जाएगा। अब माइनस थ्री प्लस टू क्या बचा, माइनस वन, मॉड है प्लस वन हो जाएगा और divide by two, one by two. Typical तो नहीं लग रहा है ना आपको, ये बहुत ही आसान है। इतनी कैलकुलेशन तो मैथमेटिक्स के बच्चे हो के बेटा करनी पड़ेगी ना आपको। तो माइनस थ्री और ये रहेगा प्लस थ्री, कितना हो जाएगा जीरो। अब सब में आई की वैल्यू टू हो गई, तो माइनस थ्री टू जा यानी कि माइनस सिक्स, इसकी वैल्यू माइनस सिक्स ही आनी है। अब minus six plus one, minus six plus two, minus six plus three, कितना आसान बन गया, टाइम भी बच जाएगा आपका और ये बहुत जल्दी भी हो जाएगा। अब माइनस सिक्स प्लस वन कितना बचेगा, फाइव, टू से डिवाइड कर दी फाइव बाई टू, वैसे आता माइनस का मगर मॉड था तो प्लस हो गया। अब माइनस सिक्स प्लस टू बचेगा फोर, फोर को टू से डिवाइड करेंगे two, minus six plus three बचेगा थ्री, थ्री को टू से डिवाइड करेंगे थ्री बाई टू। अब थ्री से मल्टीप्लाई होनी है तो आई की वैल्यू, अब ये वैल्यू हो जाएगी नाइन, क्योंकि आई की वैल्यू सारी थ्री है ना थर्ड रो में, और माइनस थ्री थ्री ज़ा नाइन माइनस का, तो minus nine plus one eight बचेगा, एट को टू से डिवाइड करोगे four, minus nine plus two seven बचेगा, सेवन को टू से डिवाइड करोगे seven by two, minus nine plus three minus का सिक्स बचेगा जो कि प्लस सिक्स हो जाएगा, और सिक्स को टू से डिवाइड करोगे थ्री, लीजिए हो गया। अब इसी में कैलकुलेशन भी करते बच्चे, उस कैलकुलेशन में भी मिस्टेक करते। अब मैंने आपको कितना अच्छा तरीका बता दिया, तो इस तरीके से आप धीरे धीरे मेरे साथ सीखते जाएंगे कि कैलकुलेशन भी कैसे करनी होती है। तो ये बड़ा आसान सा क्वेश्चन था, बहुत आसानी से हो गया। एनसीईआरटी की जो हमारी एक्सरसाइज है थ्री पॉइंट वन, वो कंस्ट्रक्शन ऑफ Matrices पे ही बेस्ड है। मोस्टली क्वेश्चन आपके इसको देख के हो जाएंगे, और ये क्वेश्चन भी एनसीईआरटी का ही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन एक और देख लेते हैं इसको और अच्छे से समझने के लिए। तो बच्चों नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो ये है, construct a matrix of order Two into two for which A I J, यानी कि उसका जो जनरल एलिमेंट है वो गिवन है टू की पावर आई एक्स और साथ में है साइन जे एक्स। थोड़ा नया सा क्वेश्चन है मगर इसमें भी घबराने की कोई जरूरत नहीं, बहुत आराम से हो जाएगा। तो टू बाई टू का एक जनरल मैट्रिक्स क्रिएट करिए सारे लोग, क्या बनेगा, A one one, A one two, A two one, A two two. I की वैल्यू वन रखेंगे और जे की वैल्यू वन टू इस तरीके से। तो आई की वैल्यू जब आप वन करेंगे यहाँ पर तो टू की पावर एक्स हो जाएगा और जे की वैल्यू वन करेंगे तो टू की पावर एक्स साइन एक्स आ जाएगा। जब मैंने आपको मैट्रिक्स की डेफिनेशन पढ़ाई थी तो क्या बताया था, it is the arrangement of numbers और फंक्शंस। अब यहाँ पे फंक्शंस आ गए इन अ रेक्टेंगुलर अरे, तो ये रेक्टेंगुलर अरे में अरेंजमेंट हो रहा है नंबर्स का। दूसरे में आ जाइए तो टू की पावर एक्स ही रहेगा क्योंकि आई की वैल्यू तो वन रहेगी और यहाँ पे साइन टू एक्स हो जाएगा। नेक्स्ट आई की वैल्यू टू हो जाएगी तो टू की पावर टू एक्स हो जाएगा, जे की वैल्यू वन होगी तो साइन एक्स हो जाएगा और यहाँ पे टू की पावर टू एक्स, जे की वैल्यू भी टू हो गई तो यहाँ पे हो गया sine two x. That's all. ये बन गया मैट्रिक्स आपका टू बाई टू का। तो उम्मीद करता हूं अब जितने भी कंस्ट्रक्शन है आप Matrices के जितने भी कंस्ट्रक्शन है उनका जनरल एलिमेंट गिवन होगा और ऑर्डर गिवन होगा, बहुत आसानी से अब आप लोग उसको कर लेंगे। मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट लेक्चर में। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you, thank you so much. मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में बहुत जल्दी।